Hello दोस्तों, कैसे हो आप लोग। एक बार फिर से स्वागत है आपका Technology Master में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Oppo के always on display feature के बारे में और इसमें क्या नया चीज़ ऐड हुआ है वो भी बताएंगे। वो है पोर्ट्रेट फ़ोटो आप ऐसे always on display में सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी सेटिंग दिखा देता हूँ, इसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो जब आप इसे ऑन कर लेते हैं तो आप इसके अंदर देखेंगे आपको अलग अलग ऑप्शनें मिलेंगी। कस्टम पैटर्न, टेक्स्ट ओनली, हम टेक्स्ट ओनली में सेलेक्ट कर लेते हैं, आपको इनबिल्ट कुछ ऑप्शनें मिल जाती है जो आप always on display में सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक देख सकते हैं आप, ऑफ करने के बाद कुछ इस तरीके से आपका जो टेक्स्ट सेट किया है वो दिखेगा। आप कुछ भी एडिट करके भी लिख सकते हैं। तो मैं और चीज़ें दिखा देता हूँ आपको इसमें क्या है। नीचे आप देखेंगे text and image, analog clock, digital clock, इसमें आपको अलग अलग तरह की बहुत सी ऑप्शनें मिल जाएंगी। आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम टेक्स्ट एंड इमेज पे सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज दिख रही है, इमेज आप सेलेक्ट करके अपनी इमेज भी लगा सकते हैं और टेक्स्ट भी आप एडिट कर सकते हैं। टेक्स्ट की लोकेशन चेंज कर सकते हैं, मिडल, राइट, लेफ्ट जैसे आप रखना चाहते हैं। कलर चेंज कर सकते हैं। तो इसे हम अप्लाई कर लेते हैं। तो जब ये ऑफलाइन में होगा फ़ोन तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसके जो नए फीचर के बारे में, वो आप कैसे सेट कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ऊपर आपको प्लस का साइन दिख रहा है, आपने यहाँ क्लिक करना है। सेकंड नंबर पे ऑप्शन है पोर्ट्रेट की, आपने पोर्ट्रेट पे क्लिक करना है। इसके बाद फ़ोटो गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपने कोई भी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है। फ़ोटो सेलेक्ट होने के बाद आप देखेंगे थोड़ा सा प्रोसेस चलेगा उसे पोर्ट्रेट बनाने में। तो कुछ इस तरीके से ये पोर्ट्रेट कन्वर्ट कर देगा आपका फ़ोटो का। तो नीचे आप देख सकते हैं इन्फो आप ऐड करना चाहते हैं तो इन्फो ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ हाइड कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन मिल जाएगी home screen and lock screen, इसे ऑन रखिएगा क्योंकि इसका एक अच्छा फीचर और है वो मैं दिखाता हूँ आपको। तो जैसे ये मैंने सेट किया, अप्लाई कर दिया। तो जैसे मैं इसे ऑफ करूँगा तो कुछ इस तरीके से आपको पोर्ट्रेट दिखेगा। तो जब आप इसे फ़ोन को अनलॉक करेंगे तो ये देखिए, अनलॉक करेंगे तो जो आपने होम स्क्रीन पे सेट किया था, ऑन की थी ऑप्शन, वो कुछ इस तरीके से दिखेगी आपको। जो आपकी फ़ोटो लगी होम स्क्रीन पे वो शो हो जाएगी वहाँ पे कलर वाली, और जो always on display में है वहाँ पे आपको पोर्ट्रेट। तो आप देख सकते हैं आपको कुछ नए तरीके का फीचर लगेगा। कोई भी अगर देखेगा तो ज़रूर पूछेगा कि ये आपने कैसे अप्लाई किया। तो मैं आपको कोई और फ़ोटो सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ एक बारी। तो आप इसमें कोई और फ़ोटो भी ऐड करना चाहते हैं या ऐड नहीं मतलब दूसरी लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। तो सेम प्रोसेस है। तो यहाँ से मैं कोई और फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं ये फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ और इसे अप्लाई कर देता हूँ।
तो ये इसका पोर्ट्रेट बनाएगा। इसको सेट करने के बाद आप जैसे इसे सेट कर लेते हैं, अप्लाई कर देते हैं, तो आपको यहाँ पे माई ए ओ डी स्टाइल दिख रहा होगा। इसमें आपका जो पुराना पोर्ट्रेट है वो भी सेव हो जाता है। तो आप अगर पुराने वाला यूज़ करना चाहते हैं तो पुराना यूज़ कर सकते हैं, अगर नए वाला यूज़ करना है तो नया वाला यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं। तो ये फीचर काफ़ी अच्छा लगा मुझे Always on display का। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये फीचर कैसा लगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो Always on display के फीचर के बारे में। हम फिर मिलेंगे कुछ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर ऑन रखिए। धन्यवाद। और हाँ, हम तीन लाख सब्सक्राइबर के बहुत नज़दीक है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।